नमस्कार, आप देख रहे हैं KRT News Network. मैं हूं अमनदीप कौर। इस वक्त की बड़ी खबर की बात कर लेते हैं। बता दें कि 24 साल बाद कांग्रेस अध्यक्ष पद की जो कमान है वो गैर गांधी को मिलेगी। आपको बता दें कि इस बार बताया जा रहा है कि कांग्रेस अध्यक्ष पद का जो चुनाव है राहुल गांधी की तरफ से नहीं लड़ा जाएगा। आपको बता दें कि जयराम रमेश की तरफ से इस बात की सूचना दी गई है। उन्होंने कहा है कि इस बार जो राहुल गांधी है वो चुनाव का चुनाव नहीं लड़ेंगे, कांग्रेस अध्यक्ष पद का चुनाव नहीं लड़ेंगे। वो 30 सितंबर को भारत जोड़ो यात्रा से वापस आएंगे और इस बीच में कहीं भी इस तरह से मेंशन नहीं है कि वो सोनिया गांधी से इस नामांकन भरेंगे, बल्कि वो सीधा सोनिया गांधी से मिलेंगे, वो कोई नामांकन नहीं भरेंगे। और इस बीच ये भी खबर सामने आ रही है कि अशोक गहलोत और शशि थरूर के बीच ये जो चुनाव है कांग्रेस अध्यक्ष पद का वो लड़ा जाएगा और ज्यादातर जो अटकलें साफ होती हुई दिखाई दे रही हैं। और कहा जा रहा है कि अशोक गहलोत ही कांग्रेस अध्यक्ष बनेंगे, क्योंकि यह कहा जा रहा है कि जो गांधी परिवार के जो सबसे नजदीक हैं वो अशोक गहलोत हैं, क्योंकि इंदिरा गांधी के वक्त से ही अशोक गहलोत ने राजनीति में जो कदम रखा था और उस वक्त वो असम के जो ऑब्जर्वर भी बनाए गए थे और इस वक्त वो राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं। और इन केस वो अगर कांग्रेस के अध्यक्ष बनते हैं तो उन्हें शायद मुख्यमंत्री का जो पद है वो छोड़ना पड़ सकता है। तो इस वक्त की ये बड़ी खबर सामने आ रही है कि जो 24 साल बाद हो सकता है कि गांधी गैर गांधी को जो कांग्रेस अध्यक्ष का पद मिले और राहुल गांधी इस बार चुनाव कांग्रेस अध्यक्ष पद का नहीं लड़ेंगे। इस जो इसकी जो जानकारी है वो कांग्रेस के महासचिव जयराम रमेश की द्वारा दी गई है।